कंगना रनौत के शो लॉकअप में धड़ाधड़ वाइल्ड कार्ड एंट्री से दर्शकों का खूब मनोरंजन हो रहा है। वहीं दूसरी ओर शो में हर गुजरते दिन के साथ नए ट्विस्ट व खुलासे हो रहे हैं। इसी क्रम में अब poonam pandey से जुड़े सनसनीखेज राज सामने आए हैं। दरअसल हाल ही में शो के जजमेंट डे पर poonam pandey ने अपने गुजरे दिनों को याद करते हुए खुद से जुड़े सीक्रेट्स रिवील किए हैं। उन्होंने बताया कि जब वो एक्स हस्बैंड sam bombay के साथ अब्यूजिव रिश्ते में थी, तब उन्होंने कई बार अपनी जान लेने की कोशिश की थी। पूनम ने कहा कि मैंने अपनी शादी को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन sam bombay से मुझे वो इज्जत नहीं मिली जिसकी मैं हकदार थी। इसके बाद मैंने शराब पीना शुरू कर दिया, कई बार अपनी कलाई भी काटी। poonam pandey ने आगे बताया कि एक बार उन्होंने जहर भी पी लिया था और यहाँ तक कि उन्होंने अपनी बिल्डिंग के 7वें फ्लोर से कूदकर जान देने के बारे में भी सोचा था। वैसे ये कोई पहली बार नहीं है, पूनम पहले भी कई बार खुद से जुड़े ऐसे खुलासे कर चुकी हैं। पूनम यहाँ तक बता चुकी हैं कि उन्हें कुत्ते की तरह पीटा गया है, उन्हें बेडरूम में बंद कर दिया गया और फ़ोन का इस्तेमाल तक नहीं करने दिया गया, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में चली गई और अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया था। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले इसी एपिसोड में मुनव्वर ने बताया था कि उनकी मां ने 2007 में तेजाब पीकर आत्महत्या कर ली थी। उन्होंने ये भी बताया कि उनकी मां ने एक कठिन जीवन जिया था और वो पिछले 2 दशकों से एक खराब शादी में फंसी हुई थी।